हरियाना विधान सभा चुनाव से जुड़ी बड़ी खबार चौदरी भुपेन सिंग हूडा का सोनीपत दौरा सोनीपत के गन्नौर विधान सभा में करेंगे जन संपर ये बड़ी जानकाली सामने निकल कर आ रही है अर्याणा विधान सभाद चुनावों से जुड़ी हुई जहाँ पर पूर्वो मुख्यमंत्री भूपेंद सिंग हुड़ा सोनीपद दौरे पर रहने वाले हैं जहाँ पर चुनावी प्रचार की कमान संभालते हुए नजर आएंगे भूपेंद्र सिंग हुड़ा एक तरफ जहाँ मुख्यमंत्री नायप सिंग सैनी चुनावी प्रचार करेंगे तो वहीं पूर्वो मुख्यमंत्री कॉंग्रस नेता भूपेंद सिंग भूड़ा भी प्रचार अभियान की कमान संभालते हुए नजर आएंगे सोनीपद दौरे के दौरान ये बड़ी जानकारी सामने निकल कर आ रही है गन और विधान सभा में करेंगे जन संपर्क तो देखिए हर्याना विधान सभा चुनाव बेहत नस्दीक है पांच अक्टूबर को गोटिंग का दिन है आठ अक्टूबर को नतीजे आएंगे ऐसे में लगातार तमाम पार्टियों ने अपनी पूरी ताकत जोग दी है एक एक सीट पर चुनावी प्रचार अभ्यान की कमान सभालते हुए दिगज नजर आ रही है विस्तार से जानकारी के साथ मेरे सयोगी ओपी राय हमारे साथ जुड़ गए है ओपी राय हम आपसे समझने की कोशिश करेगे एक तरफ देखिए मुख्यमंत्री नायप सिंग सैनी चुनावी प्रचार की कमान समालते हुए नजर आएंगे और मिजास क्या है हरियाना की जनता का तुर्ण तुर देखिए कॉंगरिस प्रटी की तरफ से जहां अभुपेंज सिंगूडा आज सोनीपत में दौरा करेंगे वहीं दिपेंदर हुडा जो हैं वो रानिया जो है सिर्शा में यहाँ पे और कल्नावली में वहाँ पे जो है रेलिया करेंगे हेलकेटर से दौरा कर रहे हैं आज वो साथ ही आपको बता दो कि और बिंद केजरिवाल जो आम आदमी पाटी के संजोज़क हैं वो आज फतेहाबाद के रानिया में मतलब सिर्श्या के पास ही पड़ता है जीला फतेहाबाद तो वहाँ पे रानिया में जो स सेनी का भी जो है दोरा है आज लेकिन वो कहां कहां दोरा है अभी तक हो पूरा कनफरमिशन उनकी नहीं है लेकिन वो भी एक्टीव है और मोहनलाल बड़ोली जो परदेश अध्यक्ष हैं बीजेपी के वो आज रोहतक में प्रेस कॉन्फरेंस कर रहे हैं जैसा कि आप इडी ने उनको पचीस करोड ये अवैद खनन मामले में जेल में बंद किया था जेल से वो नॉमिनेशन किये थे उनको हाई कोट ने आज जो है उनकी जो सुनवाई करते हुए उनकी जमानत याज का पर केस को ही रद कर दिया है कि गिरफतारी इडी ने की है तो ये भी ये म बहु समीक्षा है वो अभी कमान समाले हुए थी लेकिन अब सुरियन परवार जो है जेल से छूट जाएंगे चुकि हाई कोट ने मामला ही रद कर दिया है जो केस बनाय था उसको क्वेश्ट कर दिया तो ये आज बड़ा मुद्दा होने वाला है हर जगा आप देखिएग हरियाना में जहां भी चुनाव परचार होंगे इसकी चर्चा कॉंग्रिस द्वारा की जाएगी तो आज का दिन जो है हरियाना के लिए जो है चुनोती वाला रहेगा चुकि ये जो मामला है तो बीजेपी की सरदर्दी आज हरियाना में बढ़ेगी जी बिल्कुल देखे चहल कदमी ओमप्रकाश काफी तेज आज नज़र आएगी हरियाना में क्योंकि जैसे जैसे चुनाव नज़ी का रहा है नेताओं के दौरे भी होते जा रहे हैं चाहे दिली से भी नेता पहुंच रहे हरियाना में चुनावी प्रचार की कमान समालते कोशिश करेंगे चंडीगर से आप हमारे साथ मौजूद हैं हरियाना की जनता का क्या कुछ मिजाज है इन पार्टियों को लेकर और इनेलों और साथी साथ जो जेजेपी है उनकी क्या स्थिति आप देख रहे हैं क्या उनकी तरफ से किस तरह से प्रचार अभियान जो है सम अभी कवरिज के लिए जो हमारे टीम निकली है तो उस टीम के साथ मैं निकला हूँ चंडीगर से और अभी मैं बिल्कुल चंडीगर से तक्रीवन तीन सो किलो मीटर की दूरी पर डबवाली जहां की हरियाना खतमों के पंजाब सुरू होता है पंजाब का भटिंडा जाता है ऐसी जगह पर मैं डबवाली में अभी पहुंचा हूँ और यहां जो जो रास्ते में मैंने चाहे वो मैंने हिसार का दौरा किया सिरोहतक का सोनीपत का भीवानी का और सिरसा का फतेहाबात का जहां भी मैं जा रहा हूँ लोगों में एक बात है बदलाव की और जिस तरह क की बात जो कॉंग्रेस पार्टी को लेकर जो लोग कर रहे हैं जो बीजेपी के दस साल के सासन में भले ही बीजेपी अपने कारणामे गीनाते रही कि हमने यह किया हमने वो किया लेकिन सबसे बड़ी बात है कि किसान नाखुस है जो भी किसान है अगर गाउं में हम जाते है बिल्कुल ओम्प्रकाश आप बने रहे एक बड़ी खबर हम इस बीश जद्धाशुकों को दे देते हैं जिस बात का आप जिक्र कर रहे थे हर्याणा विधानसवा चुनाव से जुड़ी ये बड़ी खबर आपको मैं बताना चाहूँगा कि जिस तरह से जो बात हर्याना की की जा रही है जो विधानसवा चुनाव की उसमें आप देखेंगी कि किसानों का कहना है कि उनसे चाहे वो फसल बीमा की बात कही जाए या उनके जो पिंसन बुजरुक पिंसन हर्याना में जो दिया जाता है जो अभी तीन हजार रुपे पूरे देशने नंबर वन है लेकिन उसके कागज इतने पेचीदा कर दिये गए हैं पोर्टल के मादम से कि एक कागज वो पूरा करते हैं तो दूसरे कागज की मांग की जाती है तो उनको वो चीज मिलने दी तो और काफी परिशानी लोगों को ह वैसे ही जिस तरह से अगर युवाओ की बात करें तो करते हैं कि हरियाना में नौकरियां जो है वो दस साल में एकदम बंद हो गया जो भी अगर कोई इम्तिहान हो रहे हैं नौकरी के या कुछ उसका परचा लीक हो जा रहा है और हाई कोट में मामला चला जा रहा है की सरकार के मामले में मौजूदा राज्य सरकार लेकिन कहीं न कहीं दुश्वारियां आम जनता के सामने निकल करा रही है जहाँ पर मोबाईल नेटवर्क है नहीं है वहाँ पर पोर्टल कैसे काम करेंगे एक बड़ा सवाल यहां पर होता है इस पर जनता इसको कैसे लेती ह और किसे अपना प्रतिनिधी चुनती है ये देखना महत प्रपूर्ण होगा ओम प्रकाश बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारियां हमारे दैश्योकों तक पहुचाने के लिए